अब सब क्लियर है। So friends welcome to my channel कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मजे में होंगे। सो सेक्टर सेक्शन नाइन डिस्पोज्ड ये तो मैंने आपको बता ही दिया था। छुटकन्नी का वीडियो आ गया था, जिसने नहीं देखा प्लीज मेरा इससे पहले वाला वीडियो जरूर देखिएगा। तो अभी अंकुश का वीडियो मैंने देखा और अंकुश ने चाहता तो कल भी जवाब दे सकता था, लेकिन कल वीडियो नहीं बनाया, ठीक है। थोड़ा सा उन्होंने वीडियो बनाया था, लेकिन फिर आज फ्रेश वीडियो बना के स्टार्टिंग करी, ठीक है। और जो जो चीजें उनको बोलनी थी पूरे वीडियो में बात करेंगे आज, ठीक है। और काफी चीजें जो अभी तक नहीं बताई गई थी वो भी अंकुश ने बताई, सुन के मतलब झटका लगा। काफी चीजें जैसे कि कौन कौन से इंसिडेंट्स हुए थे, क्या अंकुश की तरफ से, अंकुश की मम्मी की तरफ से कोई इनिशिएटिव नहीं लिया गया था बहुरानी को लाने के लिए, वो भी आज हमें बताया गया। तो अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जो लोग फर्स्ट टाइम आए हैं प्लीज प्लीज जरूर लाइक करके जाइएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। टाइटल है अब सब क्लियर है, जैसा जहां वैसा वहां, अधजल घघरी छलकत जाए। तो काफी लोगों का कहना था कि सोशल मीडिया पे कुछ स्टैंड होता है, कोर्ट में कुछ स्टैंड होता है। खैर आज का जो वीडियो है, इस वीडियो ने काफी चीजें क्लियर कर ली है कि जो अंकुश है उसके एफर्ट्स सोशल मीडिया पे जो वो बोल रहा है और वाकई जो कोर्ट में एफर्ट्स चल रहे हैं वो हालांकि दोनों सेम है। बाकी कुछ लोग कह रहे थे कि सोशल मीडिया पे जो चीजें दिखाई जाती है वो सच नहीं होती, वो फेक होता है, है ना। तो वो तो जी जी तुम्हारे केस में तो सही में फेक होता है, जो तुम ट्रू वालों को और अपने सब्सक्राइबर्स को पागल बार बार बनाती हो, है ना। खैर अब लोग भी तुम्हें बोल रहे हैं, लोग भी सच जान चुके हैं। तीन साल मतलब बच्चे से दूर किया, इतना मेंटली हैरेस किया, वो सब कम था क्या, है ना। और आज वीडियो में आके जिस तरह बोल रही हैं कि मैं तो शुरू से थी ऐसी, मेरी इंटेंशंस, हालांकि मैंने कभी कोर्ट हियरिंग्स की बात नहीं करी, मैं तो जाना चाहती थी शुरू से। सही में आप जाना चाहती थी? मतलब उस इंसान ने सेक्शन नाइन सोचिए लगाया था, ठीक है, वो घर बसाना चाहता था, लेकिन ये मैडम उस टाइम कहीं कभी इधर कभी इधर भटक रही थी, ठीक है। उस टाइम इनको घर नहीं बसाना था। आज जब वो मूव ऑन कर चुका है, वो डिसीजन ले चुका है, रिजिड हो चुका है कि नहीं वो इनके साथ नहीं रहेगा, अब वो आगे अपनी लाइफ देखेगा, तब मैडम जी बिल्कुल अब मैं घर बसाना चाहती हूँ। और अगर जो न्यू लोग हैं उनको तो काफी चीजें नहीं पता होंगी, है ना, लेकिन जो पुराने सब्सक्राइबर्स हैं जो तीन साल से इनको देख रहे हैं, राइट, उनको पता है कि अंकुश के एफर्ट्स कितने थे। अंकुश बार बार कोर्ट में जा रहा था घर बसाने के लिए, और उसी दौरान इन्हीं की फैमिली से कितना कुछ उसको हैरस किया जा रहा था, इनके चैनल्स के थ्रू गंद से गंद बुलवाया जा रहा था। तो चलिए अंकुश की वीडियो की बात करते हैं। बाकी आज कमल की बात हुई है, हाँ मतलब कमल ऑफ कोर्स सिद्धार्थ कीचड़ में ही खिलेगा, क्योंकि कीचड़ से प्यार है उसे, चाहे और किसी से हो ना हो, है ना? और कीचड़ से उसको निकाल के अगर हटा देंगे तो वो सूख जाएगा किसी, है ना? तो ये बिल्कुल सही बात है कि कीचड़ में ही कमल खिलता है। खैर, अभी तक आप दूसरों को कीचड़, कचरा बोलने वाले, है ना, छुटकन्नी जिज्जी, इनको अब समझ आ गया होगा कि सोशल मीडिया पे इन्होंने इतना कूड़ा कचरा सबको बोला है। एक्चुअली में सबसे ज़्यादा जो इन्होंने गंदगी करी है यूट्यूब पे, यही है वो, ठीक है? और चलिए आज अंकुश की वीडियो की बात करते हैं तो उस वीडियो में इन्होंने काफ़ी चीज़ें बोली हैं। चाहे इन आज टरू वालों को भी बोला गया है कि आप तो बोलने आ जाते हो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। किसी को बकरी बोला गया है, बकरी की तरह बोलते रहते हो, बोलते रहते हो। और आप अपने घर में करके देख लो, अगर आज आप सही होते तो आज अपने घर में बैठी होती, राइट? तो बात करेंगे, बहुत टाइम से बोला जा रहा था। अंकुश ने आज कुछ चीज़ें इस तरह से बोली कि मुझको अपने घर पे बुला के जो लोग कहते थे कि बर्थडे के आसपास जब अंकुश गए, है ना, और आपने वो वीडियो भी याद किया होगा जिस तरह से इनविटेशन दिया गया था, है ना, जब हम इतने लोगों को खिला सकते हैं तो तुमको भी खिला सकते हैं। हालाँकि किस तरह का बर्थडे सेलिब्रेशन था सबने देखा था, है ना, बहुत ग्रैंड लेवल पे कुछ नहीं था। तो उस टाइम जब अंकुश वहाँ पे I think same day नहीं गए थे, बर्थडे के आसपास जब वो बाद में गए थे, तो वहाँ पे जाके आज अंकुश ने अपनी वीडियो में बताया है कि ये छुटकन्नी जिज्जी जो आज इतना Sympathy Card खेल रही हैं अपनी वीडियोस में, लोगों को ये जताने की कोशिश कर रही हैं कि सामने वाले की तो इंटेंशन कभी थी ही नहीं कि मुझको घर लेके जाने की, है ना, मैं तो हमेशा से घर बसाना चाहती थी। खैर, किसकी उस टाइम से जिसने वीडियोस देखी उनको पता होगा कि कौन कोर्ट हियरिंग कोर्ट के चक्कर काट रहा था और कौन घर बसाना चाहता था और कौन घर नहीं बसाने के लिए इधर उधर घूम रहा था, सामने वाले को पागल बना रहा था और साथ साथ अपने सब्सक्राइबर्स को भी पागल बना रहा था। खैर, वो तो पागल तुम आज भी बना ही रही हो। तो अंकुश ने इस वीडियो में जो बताया कि किस तरह से मैं वहाँ पे गया और ये छुटकन्नी ने क्या बोला था कि तुम मेरे पाँव पड़ो। हालाँकि सोचिए, अपने ही घर में बुला के उनके साथ I think जो इनके सैनी सर हैं वो भी थे, तो और सैनी सर ने भी कह दिया था नहीं अब ठीक नहीं है, है ना, वो भी समझ गए थे। सोचिए अपने ही घर में बुला के, है ना, और अपने ही जो इनके सगे संबंधी, क्योंकि ये तो अकेले गए थे अंकुश, हालाँकि सैनी सर थे साथ में, तो अपने सगे संबंधियों के सामने ये बोलती बंदी कि तुम मेरे पाँव पड़ो। तो भाई ये तो सिर्फ छोटी सी चीज़ इन्होंने बताई, सोचिए अभी तो कितनी सारी चीज़ें होंगी जो इनकी धीरे धीरे सोशल मीडिया पे आएँगी, तब एक्चुअल में पता चलेगा। मतलब इतनी ज़्यादा गंदगी कि तुम मेरे पाँव पड़ो, भाई वो तुम्हारे हस्बैंड है, तुमने कभी उसका रिस्पेक्ट नहीं किया, और आज ये जो चीज़ निकल के आई है कि तुमने इस तरह से भी बोला है। हालाँकि इन, इन, इनके वीडियोस में कभी इन्होंने अंकुश ने भी बोला कि मैंने पाँव अपनी माँ के कभी नहीं दबाए, लेकिन देखिए मैंने किसी और के बहुत बार पैर दबाए हैं, ठीक है। होता है कई बार हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है, होती है कई बार चीज़ें होती हैं, बीमारी होती है, हारी होती है, है ना, तो उस टाइम एक दूसरे की हेल्प करते हैं। लेकिन एक इंसान की कमिटमेंट, एक इंसान का प्यार था तुम्हारे लिए, इमोशंस थे, लेकिन आज के टाइम पे सब खत्म कर दिया, वो भी तुम्हारी ही गलतियों ने। तुम मुझसे कह रहे हो कि तुम मेरे पैर पड़ो, मतलब कितना घमंड, कितना ईगो तुम्हारे अंदर, है ना? और उसके बाद भी यहाँ नहीं, उसने ये भी बोला कि उसके बाद गाड़ी, इस इंसिडेंट के बाद कुछ ऐसा हुआ था कि गाड़ी भी मंगवा ली अपनी और उसके बाद फिर हमने भी अपनी गाड़ी खरीद ली थी। मेरा एक्सीडेंट हुआ, अगर आपको याद होगा 25 जून, है ना? एक्सीडेंट में भी ये बंदी मतलब Preeto वहां पे नहीं गई। ऊपर से एक्सीडेंट के टाइम पे और वीडियो में भी इन्होंने वीडियो भी बनाया था, जबकि सब लोग कह रहे थे कि ये टाइम था जब तुम चाहती अगर सब कुछ तुम्हें घर बसाना था वाकई तो तुम अपने हस्बैंड को देखने जाती, ठीक है? लेकिन नहीं, तुम हस्बैंड को देखने तक नहीं गई। उस टाइम कौन काम आया? उसकी माँ, उसकी बहन, उसका अपना परिवार, ठीक है? ये तो बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, हमने तो शुरू से जिन लोगों ने नहीं देखा इनका पहला जब सोचिए शादी के बाद बर्थडे होता है तो कितनी खुशी होती है हस्बैंड वाइफ को कि इसका पहला बर्थडे है, हम अच्छे से, मेरे साथ फर्स्ट बर्थडे तो हम अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे। उस टाइम पे इनको, इनकी कोई टेंशन ही नहीं थी अपने हस्बैंड की। उस टाइम पे अपने मायके और फिर बाद में I think अपनी बहन के घर थी, तो वहां पे वीडियो बना के कहती थी कि मुझे किसी ने इनवाइट नहीं किया। अब आप सोचिए कि क्या कोई हस्बैंड इनवाइट करता है अपने बर्थडे बर्थडे के लिए अपनी वाइफ को? तो इस तरह की तो ये चीज़ें थी। अगर हमने चीज़ें नोटिस करें ना तो स्टार्टिंग भी इन्होंने ही करी थी। काफ़ी चीज़ें तो ankush ने आज तक बताई ही नहीं है ना उनकी सास ने। सास सास के लिए जो आज इनको तरस आ रहा है सास पे, सीनियर सिटीजन की, एक बच्चा ग्रो हो रहा है तो एक बच्चा बुढ़ा हो रहा है, एक मतलब बुढ़ा हो रहा है एक इंसान। तो ये सब चीज़ें बोल रही थी। और वही सास है जिनको तुम बोलती थी कि तीर्थ यात्रा पे भेज दो, जिसने मेरा घर तोड़ा है ना, वो क्या मेरी सास है। बहुत सारी चीज़ें बोली हैं सोशल मीडिया पे। खैर एक्सीडेंट उस टाइम पे भी ये नहीं गई। और जो आज ankush ने बोला है कि I think जुलाई, 26 जुलाई को मेरी मदर ने, यानी कि आंटी जी का फोन गया था इनके पास। हाँ जी, कान खोल के सुनिए, टरू वालों स्पेशली, Preeto के पास। और Preeto ने क्या कहा था कि हाँ पूछ के बताती हूँ। सोचिए उस टाइम भी क्या बोला गया, पूछ के बताती हूँ। तो ये घर बसाने वाले काम थे। उसके बाद भी जिज्जी का कोई रिप्लाई नहीं। तो जो लोग आज ankush की मदर को ब्लेम करते हैं कि उनकी तरफ से कोई स्टेप नहीं लिया गया था, तो ये सच्चाई नहीं थी, ये सच्चाई थी आज जो पता चली। लेकिन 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 सोशल मीडिया पे इस तरह दिखाया गया कि कितना गंदा है, अपनी बीवी को लेने नहीं आ रहा। अरे भाई, एक इंसान को तुम जीने दो, एक इंसान ने कितने टॉर्चर सहा, एक इंसान ने कितना हैरेसमेंट सहा। लेकिन कहते हैं ना कि सच हमेशा आ ही जाता है, भगवान सच का साथ देते हैं। तो आज दिख रहा है। और ये भी बोला गया ankush ने कि जो मेरा, जो जज बोलेंगे मुझे, ठीक है, वो मैं करूंगा। अपना मैं सारा जो भी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बच्चे के लिए मैं पूरी चीजें करूंगा। लेकिन यस, आगे मूव ऑन कर चुका है, अपनी लाइफ के डिसीजंस आगे सोच लिए हैं क्या करना है। कि जो ये जिज्जी ने आज जो कल जिस तरह से सेक्शन 9 Dispose, मतलब पब्लिक के सामने ये इमेज डालने की कोशिश करी थी कि सेक्शन 9 उन्होंने Dispose नहीं किया, जज ने Dispose किया है। ऑफ कोर्स वो जो सेक्शन 9 था ankush ने ही फाइल किया था, वो घर बसाना चाहता था, ठीक है। और उसने आज बोला भी है कि मैं भाग रहा था, अच्छी नीयत के साथ भाग रहा था, कभी कोर्ट जा रहा हूँ, ठीक है, सेक्शन 9 के तहत, तो मेरी मेहनत देखी है लोगों ने। अब अब मैं एक जगह बैठूँगा, अब मैं क्यों भागूँ? अब मैंने उस टाइम देख लिया था सामने वाले का, सामने वाले के मन में क्या है, ठीक है, मैं समझ चुका था। फिर मुझे समझ आया कि मैं क्यों भाग रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें हैं। और जो सासू माँ के लिए बोलते थे, उसने अपनी बहू को आके नहीं लिया तो साफ साफ उसने ये भी क्लियर कर दिया कि मम्मी का फ़ोन गया था तो इन्होंने बोला था पूछ के बताऊँगी। सोचिए अपनी लाइफ के डिसीजंस भी, अपनी जिज्जी जिज्जा, हाँ, और वही जिज्जा जो कहता था मैं साथ नहीं छोड़ूँगा, वही बहन की खून के रिश्ते हैं। और आज के टाइम पे कोई भी इनके साथ नहीं है, ना इनका भाई, ना इनकी भाभी, <laughs> ना इनकी जिज्जी, बड़कन्नी जिज्जी, और ना जिज्जा जी, कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन जो करते थे। तो आज इनको रियलिटी चेक मिल चुका है। थोड़े से कमेंट्स आए हैं, जो लोग बच्चे के लिए बोल रहे हैं स्पेशली उनके लिए मुझे लगता है ये कमेंट पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जो लोग अंकुश को समझा रहे हैं कि सिद्धार्थ के बारे में सोचो तो तीन साल तक वो चुप सिड के लिए ही था, उसी के लिए घर वापस बुला रहा था और वो मैडम घूम रही थी। एटलीस्ट बाप को बेटे से मिलने नहीं दिया तो बच्चे को तो बाप का पता ही नहीं था। सिड अपनी माँ, नानी, मौसी, माँ, मामी के साथ खुश है। जो मैडम ने खुद कहा था, साथ रहकर जिंदगी भर लड़ने से अच्छा है कि प्यार से अलग हो जाओ और सब अपनी लाइफ खुशी से जियो। मैडम जी के अनुसार इनका अफेयर चल रहा है, पति बुरा था, ससुराल बुरा, तो अलग होना ही ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है। हालाँकि इन सब चीज़ों का आज तक कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, होटल, अफेयर और ये सब जो फालतू चीज़ें बोली गई हैं इनके चैनल्स के द्वारा। प्रीति कभी किसी की सगी नहीं, फिर वो प्रियंका की बातों में आके घर खराब करेगी, अपनी शर्तों के साथ वापस आना चाहती है तो कौन धमकी सुन के वापस लाएगा। इस बार लाया अंकुश तो फिर कोई नहीं, ना अंकुश ना माँ ना कंचन। उसकी इंटेंशन सिर्फ बदला लेना है और कुछ नहीं। कोई गलती महसूस नहीं की उसने अभी तक, उसको तो अपनी गलतियाँ ही याद नहीं। अभी भी कहती है कि सबकी सामने वाले की गलतियाँ माफ करके मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ। तो सोचिए उसको आज तक अपनी गलतियाँ ही नहीं पता है, राइट। और फिर कहती हैं कि मैं तो घर बसाना चाहती थी, मेरी इंटेंशंस क्लियर थी। रियली जिज्जी, मतलब तुम्हें शर्म नहीं आती सीरियसली। तो फ्रेंड्स ये था मेरा छोटा सा वीडियो, I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो ये था जो अंकुश का रिप्लाई आया है आज, जब प्रीतो का वीडियो आ गया था सेक्शन नाइन डिस्पोज्ड, ठीक है, और सेक्शन नाइन मतलब ख़त्म हो चुका है अब। और जिज्जी कह रही हैं कि आगे मीडिएशन फिर से किया जाएगा। दूसरा जो बिलासपुर कोर्ट है उसमें चल रहा है, उसमें पेपर सभी जो एप्लीकेशन है वो फाइल वगैरह की गई है या जो भी है, है ना, इनकी नज़र उस पे केस अब उन चीज़ों पे है। तो देखिए यहाँ से तो अब समझ में आ गया होगा कि कौन यहाँ पे यूट्यूब पे जो स्टैंड ले रहा है और कौन पीछे से जो स्टैंड ले रहा है उसका सेम है, ठीक है। हालाँकि पब्लिक को कौन भटकाता है, Sympathy Card कौन खेलता है, अब क्लियर होता जा रहा है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, मनी माइंडेड Preeto का ये वीडियो था और ये जो अंकुश ने, और अंकुश ने क्लियर किया है भाई, व्यूज के लिए करते हैं लोग, सोशल मीडिया पे करते हैं, लेकिन यस आगे ये लोग करेंगे कंट्रोवर्सी और करेंगे, लेकिन नहीं, मैं इतना नहीं कूदूँगा। हाँ, लेकिन जितना मुझे बोलना है अपनी इमेज को क्लियर करने के लिए, जो जो चीज़ें बोली जाएँगी, फेक जो बातें बोली जाएँगी, झूठी बातें बोली जाएँगी, एलिगेशंस लगाए जाएँगे, उसका रिप्लाई करने में बिल्कुल आऊँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और जाने से पहले थैंक यू सो मच, आप लोग वीडियोस को इतना प्यार दे रहे हैं, इसी तरह प्यार करते रहिए, वीडियोस को सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care. Please जो लोग भी न्यू आ रहे हैं चैनल पे, सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye bye and take care.